मन्धकार को क्यों धिकारे मन्धकार को क्यों धिकारे अच्छा है एक जीब जलाए जीब से जीब जलता ही रहेगा तीखा है जो सब को सिखाए वयंपदे औरों को पढ़ाए अपना जीवन सभल बनाए मन्धकार को क्यों धिकारे अच्छा है एक जीब जलाए दीब जलाए है जीब जलाए है प्राण्षिक्षा के परिवेख्षत या प्रेरत्ष्य समूं तथा विकास के विब जलाए है। बिन्य विभागों के बीच का संपर्क सूत्र है प्राण शिक्षा के कारिक्रमों के उद्देशों की प्राप्ती में परिवेक्षक की महत्पूर्ण भूमिका है प्राण शिक्षा के सभी केंद्रों के सफल संचालन का भाद याद रखिए परिवेक्षक पर ही निर्भर करता तो आईए देखते हैं परिवेक्षक की सफलता की कहानी को कर दो कि अधिक गड़ेंगे आई अधिक को जाने के अधिक क्यानी मागा अधिक दो नहीं कि अधिक आधिक मेले का समाचार कुछा पर रहे थे अध्याद आक यह देखिए कुछ किताबें हैं हाँ ये दो किताबें हैं केंदर की तरफ से अच्छा विया अच्छा सुरिये विर्धान जी है क्या हाँ घर पर थे सुबा अच्छा राम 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 कर दो कि अच्छा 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 आप रहा है नमस्ते नमस्ते और जान है बस ठीक है पढ़ाई चल रही है अब तुमने किताब भी पढ़ लिए अच्छी बात है तो हम तुमारे लिए और किताब भी जवा देंगे और तुम्हारा क्या हाल है अब तो हम मुन्वा को भी बढ़ा लेते हैं यह तो बहुत खुशी की बात है और तुम जाती हो ना केंद्र में हाँ जाती है और गीता तुमारी दीदी कैसी है बहुत अच्छी है खुब अच्छी तरह से पादाए अब हम कु और मिक्तल भीया ऐसे बैठे क्या सोच रहे हो मैं सोच रहा हूं कि जब मैं इस काउम में आया था तब से और आज में कितना परिवर्तन आगिया है काउं के अधिकांश लोग साक्षर हो चुके हैं और अपना काम और दक्षता से करने लगे हैं चारों तरफ खुशाली ही खुशाली फैल गई है अच्छा भीया एक बाद बताओ परिवेक्शक और प्रेरक के रूप में आपने यह सब किया कैसे है मैं जब इस काउम में आय कि सबसे पहले में प्रधान और गाउं के दूसरे बड़े बुजुर्गों से मिला इनके सुक्तुक में हिस्ता लिया इनसे संबंद बनाए और उसके बाद मैंने यहां का सर्वेक्शन किया अधिये नमस्ते पर इच्छेगा नमस्ते नमस्ते आईए आईए हम तो आपाईगा इंतिजार कर रहा अरे माफ की दिएगा मुझे आने में थोड़ी देर हो गई इस गाँवालों को तो मैं भी समझाते समझाते परिशान हो गया फिर भी पढ़ाई लिखाई की बात इनकी समझ में नहीं आई अरे सब समझ जाएंगे अगर आप जैसे लोग हमारे साथ होंगे तो हम जरूर कुछ ना कुछ कर पाएंगे हमारे लाहिक जो सेवा हो हम हाधिर हैं सबसे पहले हमें सर्वेक्छन करना होगा काम कितने लोग निरक्छर हैं ये जानना होगा और उन्हें सिक्षा के लिए समझाना होगा उसके बाद केंदर कब और कहां लगेगा ये सारी बातें उनसे जाननी होंगी हाँ हाँ और कुछ और जो लोग पढ़ना चाहते हैं उन्हीं लोगों में से पढ़ाने के लिए एक अनुदीशक का भी चुनाव करना होगा आप ठीक कह रहे हैं तो फिर ऐसा किया जाए कि गाओं माद चलके लोगों से मिल लिया जाए तो फिर सारी बात तो तय हो गई अब ये बताईए कि शुरू कहां से किया जाए हम तो चाहत है कि हम अपने उलाके से सुरू कर देगी? हाँ, और क्या है? तो ठीक है, अपना है इसे करते हैं तो चलिए फिर आएए आएए आहो धनी राम सुर्धान जी नवस्ते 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 तो ठीक वाएए आएए ठाथिए तो धनी राम यह परवेश्चक जी है यह तुम से कुछ पुछ यह तो भाया धनी राम कहा तक पढ़े हुए हैं आप तो साथ कुछ हो नहीं पढ़े अगर आपको पढ़ने लिखने की सुविधा आप ही के गाओं में मिल जाए तब तो पढ़ेंगे ना भाया अब इस उमर मे पढ़कर का करी और फिर काम दंदे से भी तो फुरसाथ ना ही मिलत है अरे क्या बात करते ओ धनी राम भाया पढ़ाई-लिखाई का उम्र से क्या संबन्द पढ़ाई-लिखाई तो किसी भी उम्र में और कभी भी शुरू की जा सकती है समझे ना हम बगर वो रही समय की बात तो उसकी तो कोई समस्या ही नहीं है, जिस समय आप चाहेंगे, जिस वक्त चाहेंगे, उस वक्त ही केंद्र लगेगा, और दूसरी बात जो है, जो सबसे बड़ी बात है, वो ये है कि पढ़ाने वाला भी आप ही लोगों के बीच का आदमी है, अरे भाईया धनी राम, कुछ पढ़ लिख लोगे तो तुम्हारे ही बाल बच्चों का भला होगा, और फिर चिठी पत्री भी तो तुम्हें पढ़ना आवा जाएगा ना, तो धनी राम, तुम्हा नाम तो नोट कर लिया गवा, ठीक है न, अब जब गाउं मा केंद्र लाग लोगों से संपर करना है, इसके लिए वह गाउं में जाता है, गाउं के बड़े बुढ़े ग्राम प्रदान से संपर करता है, साथ ही गाउं के पढ़े लिखे लोगों की मदद भी लेता है जैरा स्काराम प्रदान से संपर करें, आई आई बढ़े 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 हाँ तो भाईयों और बहनों, जैसा कि आप सभी लोगों का मालूम है, कि हमरे गाउं मा पढ़े लिखे लोग यादा नहीं है हाई कि नहीं, तो आप लोग पढ़े लिखे के वास्ते यहाँ एक केंद्र खोला जाई, जीमा आप लोग का पढ़ावा जाई, अब आप लोग का पढ़ावा कैसे जाई, सिक्षा आप लोगन का कैसे दी जाई, इबारे में हमरे मित्तल भाईया आप लोगन का जानकारी द केंद्र शुरू करने का मतलब सिर्फ इतना ही नहीं है कि आप लोगों को का खा गागा पढ़ना लिखना सिखाया जाएगा या फिर गिंतियां सिखाया जाएगी इसका मतलब है कि जिन शब्दों से आप परिचित हैं आप रोजमर्रा की जिंदगी में प्रियोग करते हैं पर सम्मान के हगदार आप नहीं हो सकते हैं आपको सिर्फ एसी मेहनत करनी पड़ेगी और अपना थोड़ा वक्त देना पड़ेगा अब आप लोगों को सोचना है कि आप से लेला चाहते हैं और बाकी जिन्दगे भी इसी तरह से मिता देना चाहते हैं या फिर साक्षर होना चाहते हैं और अपने बाल बच्चों का भी भविश्य सुधारना चाहते हैं मुझे सिर्फ इतना ही कहना है जैने वाद कि अधी विद्तल भाईया आप लोग का कुछ जानकारी दीन सब लोग ध्यान से सुने हुई है तो आम हमका ही वताओ कि कौन कौन पढ़े कचाद अधी तो सब्सक्राइब पढ़े तैयार ही गए तो बहुत अच्छी बात है पढ़ने हो तो अच्छा ही है और जो लोग यहां नहीं आ पाए हैं उन्हों का ख़बर कर दियो आप अब हम लोग चली फिर आई नमस्ते और बच्चों की पढ़ाई लिखाई ठीक चल रही है ना जी ठीक ठाक पढ़ाई न मैं परॉडशक्या का परियुक शक हूँ इस गाउं में महिला प्रॉडशक्या के इंद्र शुरू करने की कोशिस कर रह हूं आपकी साहता की ज़रूरत है जी हमारी साहता आपको पूरी मिलें नमस्ते नमस्ते अरी सुनतो देखो तो को आवा है देखे तो को आवा जा नमस्ते नमस्ते अरी सुनला जी आप से कुछ ज़रूली बात करते हैं तो अंदर आईए आप बना लिए तुम भी बैठो भाई सुनला बात ये थी कि काउं में महिला प्रॉड सिक्छा के इंदर शुरू किया जा रहा है गाउं की काफी लोगों से इस बारे में बात हो गई है मैं ये चाहता था कि तुम इनको भी पढ़ने के लिए उस केंदर पर भीजो अरे अभी पढ़ो कि कहा करिया चाहा बर के काम करा अरे बहुत तुम पढ़ लिए तो इनको नहीं पढ़ने दोगे अरे बहुत अच्छी बात है अच्छा चलते जहां तक सर्वेक्षन का सवाल है आम तोर पर यह देखा जाता है कि यदि परिवेक्षक अनुदेशक के सहयोग से खुद ही सर्वेक्षन करता है लोगों से संपर्क स्थापित करता है लोगों का विश्वास जीता है उनमें घुल मिल जाता है और एक अच्छे वातावरण का निर्मान करता है तो सर्वेक्षन सही होता है और केंद्र अधिक सफलता से चल पाते हैं सरोज, सरोज यह मिर्तल साहब प्रोड शिक्षा के प्रेरक हैं और हमारे गाओं में भी एक महिला प्रोड शिक्षा के इंद्र खोलना चाहते हैं तो मैंने तुम्हारे बारे में इनसे सब कुछ बता दिया कि तुम आठवी पास हो सरोज, मुझे यह बताओ कि इस गाओं में पढ़ी लिखी महिलाओं की इस्तिति क्या है यहाँ पे काफी महिला यासी है जो निरक्षर है कुछ भी नहीं जानती पढ़ना लिखना पर हाँ दो चार हैं जो जैसे किंती अपना नाम या यह सब लिख लेती है पढ़ लेती है तुमसे मिल करके मुझे लगा कि तुम्हारे नाम पर भी विचार किया जाए अगर तुम चाहो तो ने यह घर में तो ठीक है कि वह बैठ जाती हैं पढ़ा दते हैं लेकिन वहां स्कूल में जाके हम कैसे पढ़ाएंगे और तो काफी परेशानिया होंगी परेशानिया आएंगे उसके लिए तो हम तुम्हें प्रिसिक्षण देंगे और उसके बाद भी कुछ परेशानिया आती हैं तो हम लोग तो हैं ही तो ठीक है मैं एक फॉर्म महुनलाल जी के हाथ तुम्हारे पास विजवा दूँगा तुम भर के भीज देना अच्छा चल कि आप लोगों किरपा से थोड़ी बहुत खेती बाड़ी है उसकी देखभाल करता हूं और बाकी बच्चे हुए समय में इस गाओ के बच्चों को पढ़ा लिखा देता हूं गाओ में किसी की चिठ्थी आई तो उसे पढ़ गयोंने सुना देता हूं यह चिठ्थी लिखन करते हैं अच्छा तो आप लोग केंद्र कहां लगाना चाहेंगे अपने सांगन में या फिर बारामदे में मेरा ख्याल है मित्तल भाई जहां सभी लोग चाहें सब कि सुधा के अनुसार और समय के अनुसार हम वही पर प्रॉप श्चा केंद्र लगाएं ठीक है अनुदेशक का चुनाव करते समय कुछ बातों को ध्यान में रखना चाहिए पहला अनुदेशक उसी समधाय का हो जहां पर केंद्र खुलने वाला हो और उस छेत्र के लोगों को स्वीकार हो दूसरा कम से कम वह हाई स्कूल पास हो ताकि लोगों को अच्छी साक्षर्टा का ग्यान करा सके तीसरा उसमें नेत्रत्वे के गोण हो और समासेवा की भावना हो चौथा वह स्वयम सेवा के लिए तयार हो और उसमें दूसरों को प्रेरित करने की शमता हो पुझे इस बात की बहुत खुशी है कि आज गाउं सादत खेड़ा के आप सब लोग इखटे हुए हैं और इस सब का श्रेज आता है प्रधान जी को प्रधान जी का और मास्टर जी का सहयोग मिला साथ ही आप लोगों का भी बहुत बहुत आभारी ह जो सहयोग और इसने मिला उसी की वज़े से आज ये काम संभव हो पाया है केंडर के लिए हमने जगा तैं कर ली है और पुर्षों के प्रौड़ सिक्षा केंडर के लिए हमने आप ही लोगों के बीच में से श्री प्रभूदयाल जी को अनुदेशक के रूप में चुना है साथ ही महिलाओं के प्रौड़ सिक्षा केंडर के लिए महिला सिक्षिका के रूप में सरोज को चुना है अब इन दोनों को प्रिसिक्षा दिया जाएगा और उसके बाद आपके गाउं में महिला प्रौड़ सिक्षा केंडर और पुरुष प्रौड़ सिक्षा केंडर हाँ उदिन आए रहा हो लोग तो कहें कि हुआ पर यहां तुम पढ़ावे आज जीवित घर्मा पढ़ाई थे वही तरह हुआ केंद्र पर आजावा कि हम पढ़ादे बैं अचलती हो वह तैंसिल कौपी किताबे सम्मिलिये जो उनकुछ पढ़े खाते हैं तुम सुनती बैनी हाँ सुननी हाँ केंद्र पर पढ़े खाते जरू चली आवा करो हाँ जरूरा है हाँ आज हम तुम सब का काम लिखे बदेबे इदो के एक हसिया तरह का पना है ना हसिया समझी जिससे घास काटी जाथ अगर हम यह का मून लेत है तो यू एक का है गोला काल गोल गोल बनाना आधा गोल और यू आधा गोल बना हुआ है अगर इक हम तुम झाली के हम ऄत तुम तो यह हमसिदा बनाको बना आख सम्झेब बिर का हो तिया हसी वाला जो है यूँ इका और इका जोड़ दिया नियों यूँ जोड़ गे अगर यूँ आधा यूँ पियू वाला डंडा नीचे आएगा और या जो हसी इधर वाले बनीड़ है यह आएगे इधर यह देखो गोल आगी ना या फिर यू डंडा इधर वाला है यूँ डंडा कीस देनिमा फिर यह जो हसी अगर लगा रहा मिचे इका हसी अग्तर आए और यह हस्या दो बनाए और यह जो जो डंडा रहा नेखा इंका ऊपर खीर है नियों कियोड कर दिया आँए अब यू का होगा दिया आँगा गाल छोटा सा यह जो पे नहीं नहीं ऐसे देखो देखो, यह करो ऐसे यह पास में देखा ही जो, यह वाली यहाँ पे यह एक रिडिक्सी देखा की जो, हाँ? यह हो गया काम धा यह देखा से धनी राम, समझ गया आप, और दूसरा अक्षर है ए ना लिखे लिखे, कोशिश करी आप लोग, लिखे ना, लिखे वाल्मिया धान आप सब लोग जानते हैं, मगल लिखना नहीं जानते लिखा कैसे जाए, यह मैं बताता हूं यह देखिए, सबसे पहले हमने एक छोटी रिखा की थी देखा अपने, उसके नीचे एक छोटा आधा गोला, उसी तरीके से एक छोटा आधा गोला और अगर इस गोले को थोड़ा आगे तक बढ़ा दिया जैसी रेखा यहां खीची इसी तरीके की एक छोटी रिखा और उसके साथ एक यह इस तरीके से पढ़ी हुई रेखा यह हो गया दा इसके साथ में हमने आकी मात्रा लगा दी यह रेखा खीच करके तो हो गया दा इसको बढ़ाया हमने थोड़ी बड़ी रेखा कीची और इस रेखा से मिला करके एक रेखा यह गिरा दी जितनी छोटी रेखा यह थी इसी तरीके की बीच हो बीच एक रेखा और उसके नीचे यह गोला यह हो गया धान तो बहनी आज की पढ़ाय लिखाई खतम होई गए तो आप कुछ काना बजाना भी हो जाए चाहिए और अच्छ की देन रेखा यह था है थार्या लिए अख़्त भीगवाणी थार्या यह थार्या लिए पृप्षाद दाल्ये आनाओ अब आप लोग तो पढ़ना लिखना थोड़ा बहुत सीखी गए हैं चली शुरू करेंगे पार चार खोलें हाँ आप दी खोलें हाँ देखिये यह रहा है एक ता इतर देखिये इतर देखिये पार चार आप एक बल में आप शुरू कीजिए काव में लोग एक परिवार की तरह रहते हैं कोई किती भी जातिकास क्यों नहों हाँ सबका एक दूसरे से भाई चारा रहता है शाबाश हाँ भै धनीराम आप जरा आगे पढ़िये कभी सुकराती चाचा होते हैं कभी रामू काका तो कभी महावीर बाबा आप लोग तो बहुत थोड़े समय में काफी पढ़ना लिखना सीथके नमस्कार नमस्कार आपके केंद्र किस प्रकार चल रहे हैं बहुत अच्छे चल रहे हैं आप स्वयम देख लीजिए केंद्र तो आपके बहुत अच्छे चल रहे हैं एक बात आप और बताईए कि अनुदेशक के साथ में आपके समबंद किस प्रकार के हैं एक सहयोगी के मैं हमेशा उन्हें अपना साथी समझता हूँ कभी भी अपने से निमनिस्तर का नहीं मानता उन्हें एक सम्हू के सदस्य के रूप में लेता हूँ तभी तो केंद्र की शुरुवात से लेकर के केंद्र के समापन तक वो मुझे सहयोगी मान करके मेरे विश्वास को कायम रखते हैं केंद्र सफल हो पाते हैं जा बहुत अच्छा इसके साथी साथ एक बात और बताएए कि जब आप अनुदेशक को प्रशिक्षन दे देते हैं उसके बाद आप अनुदेशक से कब-कब मिलते हैं हमेशा केंद्र की शुवात से ले करके केंद्र के खत्म होने की पूरी अबदी तक अच्छा एक परिवेक्षक केंद्र की सफलता के साथ साथ छेत्र की सफलता में भी सहायता प्रदान करता है एक संदर विव्यक्ति के रूप में वो छेत्र से विभिन प्रकार की जानकारियां एकत्र करता है और उन जानकारियों से वो अनुदेशक एवं रक्षर प्रोणों को सहायता प्रदान करता है और उन से उनको लाभानवीत यह तो थी एक कर्मट परिवेक्षक की कहानी अपने छेत्र में सफलता इन्हीं मिली अपनी लगन निष्ठा और मेहनत के कारे कारे करने के तरीके अलग-अलग होते हैं पर यदि सही धंग से कारे किया जाए तो सफलता अवश्य मिलती हैं सही धंग से कारे करने में आप अपने छेत्र में जादा सफल हो सकते हैं पर यह याद रहे कि प्रौर शिक्षा परिवेक्षक के कारे सामाने से अधिक मेहनत चाहते हैं क्या आप इसके लिए तयार हैं प्रॉर्षिक्षाकेंद्रों के सफल संचालन के लिए परिवेक्षक या प्रेरक की अहम भूमिका है गाउं के युकों को अपने कारिक्रम के विशे में पूरी जानकारी दें गाउं के बड़े बुजूर्गों से संपर्ख करें आविशेक्ता पढ़ने पर गाउं में क्राम सभा का आयूजन करें सही अनुदेशक का चैन करें केंद्र के प्रारंव से अंत तक उस छेत्र के लोगों से संपर्ख बनाए रखें अनुदेशकों को सहभागी समझें अनुदेशकों को समय समय पर सहयोग दें निर्धारित समय पर मूल्य अंकन करें परिवेक्षक उस छेत्र के समुदाय का एक हिस्सा बनें मंधकार को क्यों अधिकारे अच्छा है एक दीब जलाएं जीब से जीब जलता ही रहेगा सीखा है जो सब को सिखाएं पयम पड़े औरों को पढ़ाएं अपना जीवन सभल बनाएं मंधकार को क्यों धिकारें अच्छा है एक दीब जलाएं दीब जलाएं दीब जलाएं दीब जलाएं झाल झाल